नमस्कार प्यारे परदेश वासियों, परदेश में करोना के बढ़ते हुए मामलों को ध्यान में रखते हुए, हिमाचल परदेश सरकार को आप सब की इस रक्षा के लिए और कोबिट के संक्रमन को रोकने के लिए करोना कर्फियू को लागू करना पड़ रहा है। या करोना करफ्यू कल से लागू होगा. करोना के कारण बनी हुई स्थिति से हम सब लोग चिंतित हैं. हमारे लिए आप सब का जीवन बहुत मत्तफून है. इसलिए हम को हिमाचलपरदेश में करोना करफ्यू लगाने का ये कदम उठाना पड़ा है. हिमाचल परदेश सरकार हर संभव प्रतन कर रही है कि संकट के समय में हम हर संभव मदद आप सब की कर सके उस दृष्टी से जहां जो लोग हॉस्पीटल में एडमिट हैं जिनका उपचार चल रहा है हमारे डॉक्टर्स पेरामेडिकल स्टाफ सब उनकी सेवा में वहां पर काम कर रहे हैं और उनके जीव उनको बचाने के लिए हर संभव प्रतन कर रहे हैं और उसी परकार से जो लोग होम आईसोलेशन में हैं लेकिन कोविट के टेस्ट में वो पॉजिटिव आये हैं उनके लिए भी हमारे हेल्थ केर वर्कर्स आशा वर्कर्स हमारे पंचायती रासनसाओं के चुने वो प्रतनिधी भी प्रतन कर रहे हैं कि उनको घर में कोई कटनाई ना हो परिशानी ना हो उनके परिवार वालों को विजिस रूप में मदद की जा सकती है उस तरह से प्रतन क किया जा रहे हैं हम हिमाचल परदेश सरकार की ओर से भी उन सभी लोगों के उत्तम स्वास्त्य की कामना करते हैं जो हॉस्पिटल में है और उसके साथ साथ में होम आईसोलेशन में हैं हम सब लोगों को इस वात को समझना चाहिए कि इस संकट छोटा नहीं है इस संकट हम भी जिम्मबारी के साथ काम करें यो विराव सब से बिनम्म मर्णिवेदन है, परदेश के नागरिक होने के नाते हैं, यह हमरा नयतिक दाईत तो बनता ہے, कि हम संक्रमन को रोकने में काम करें, फैलाने में नहीं, इसलिया हमने कुछ बंदीशें भी लगाई हैं जहां हमने राजनेतिक सारी सभाएं स्थगित कर दी हैं परदेश में सैकडों हजारों क्रोड रुपे के प्रोजेक्ट्स उद्गाटन और शिला नयास के लिए त्यार हैं लेकिन उसके बावजूद भी हमने वो सारे कारेकरम इसलिए रोके हैं कि अगर हम सभा करेंगे बड़े कारेकरम करेंगे तो भीड का वहां पर आना होगा और संक्रामन फैलने की वहां पर आशंका होगी ऐसी परसित्य में मेरा आप सबसे भी निवेदन है कि सरकार अपने दाइटों का जहां पालन कर रही है इस संक्रामन को रोकने के लिए हर संभा परतन कर रही है वहां समाज को भी अपनी जिम्मेवारी को निवाने के लिए आगे आकर के सहुग देना चाहिए शादियों के आईजियन हो रहे हैं हमने बार बार परदेश की जनता से इस बात के लिए आगरे किया लेकिन उसके बावजूद भी हमने एक नहीं आनेक स्थानू पर ऐसा देखा कि शादियों के समारो बहुत बड़े हो रहे हैं और जिसके कारण संक्रमन बहुत ज़्यादा फैला है और अंत्ता हमको ये निर्ने करना पड़ा कि शादियां छोटी होंगी बीच से ज़्यादा लोग अगर शादी में उपस्तित होंगे तो कानूनी कारवाई भी इसमें खोगी मेरा आप समसे भी नमबर निवेदन है कि कोविट के इस संक्र से सभी परदेशवासियों को बचाने के लिए हमने अकरोना कर्फियों लागू किया है आप उसमें हमें अपना पूरा सहयोग दें निमो का उसमें पालन करें और निश्चेत रूप से मैं इस बात को कह सकता हूँ यही एक मातर रास्ता है कोविट से बचने के लिए इस संक्र से बाहर निकने के लिए मुझे पूरा बरोसा है कि आप सब लोग उसमें पूरा सहयोग देंगे समर्थन देंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जाही